हेलो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास यहाँ पे Poco Company का फोन है और यहाँ पे आप लोग अपने फोन से फोटो खिषते हैं तो आपके फोन पर यहाँ पे जो टाइमिंग रहता है वो यहाँ पे फोटो क्लिक करने के बाद फोटो पर यहाँ पे सो करता है तो यहाँ पे आप लोग इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए guys मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको फोटो से यहाँ पे जो टाइमिंग सो करता है जानी कि टाइमिंग का जो watermark आता है उसको कैसे हटाना है तो इसके लिए आप लोगों को सबसे पहले अपने phone पर camera को open कर लेना है camera को open करने के बाद यहाँ पे आपको उपर के ओर three line पे click करना है उसके बाद यहाँ पे आपको setting वाले option पे click करना है यहाँ पे click करने के बाद आपको यहाँ पे water marker के option आएगा यहाँ पे click करिए उसके बाद आपके phone पर यह option अगर enable रहेगा add time stamp on photo करके यह option अगर आपके phone पर enable रहता है तो दोस्तो आप जब भी photo कीचेंगे तो उसमें यहाँ पर timing का watermark यहाँ पर so करेगा तो आप लोग यहाँ पर उसको click करके बंद कर देजिए जैसे ही आप लोग इसको बंद करेंगे तो जब भी आप photo कीचेंगे तो यहाँ पर कोई भी timing का watermark यहाँ पर so नहीं करेगा तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग photo से watermark हटा सकते हैं याँ जो timing का watermark है उसको आप लोग यहाँ पर हटा सकते हैं तो चलिए गाईज मिलते हैं next video में